Hello guys, welcome back. आज हम एक और नया टॉपिक, नया तो नहीं है, पुराना ही टॉपिक चल रहा है, जिसको हमने लास्ट लेक्चर में बिल्कुल थोड़ा सा समझा था, जिसका नाम था क्या, Young's double slit experiment, जिसकी बिल्कुल थ्योरेटिकल सी बातें करी थी। आज उसका न्यूमेरिकल पोर्शंस या मैं बोलूँ उसका कैलकुलेटिव पोर्शंस, कैसे कैलकुलेट करेंगे, ब्राइट स्पॉट डार्क स्पॉट कैसे बनता था। Young's double slit experiment ने आपको क्या सिखाया? आपको सिखाया कि light is behaving as a wave, और light जब wave बनती है तो वो इंटरफेरेंस करेगी। इंटरफेरेंस कर रही थी, जब जब कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस हो रही थी तो सेंटर में ब्राइट स्पॉट बनता था, उसके बाद डार्क, फिर ब्राइट, फिर डार्क। जहाँ जहाँ कंस्ट्रक्टिव होगी वहाँ वहाँ ब्राइट स्पॉट, जहाँ जहाँ डिस्ट्रक्टिव होगी वहाँ वहाँ डार्क स्पॉट। कैसे यंग्स ने एक एक्सपेरिमेंट किया था, कौन सा? Young's double slit experiment, Thomas Young, वही वाला यंग जिसने न्यूटन को गलत प्रूव कर दिया था। क्या एक्सपेरिमेंट था दोबारा देखते हैं, और हम इसके थोड़ी कैलकुलेटिव पोर्शन पे कहां कहां ब्राइट और डार्क स्पॉट बनेगा। ये रहा आपका यंग्स का डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट। हो सके तो हम प्रैक्टिकल भी कर कर देखेंगे डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट के। मुझे डबल स्लिट बनाने में थोड़ी सी दिक्कत आ रही है, ट्राई करेंगे कि आपको एक बार कर कर जरूर दिखाएं। तो अभी के लिए एक्सपेरिमेंट समझ लो। उसने बोला कि यहाँ पर एक सोर्स रखा गया है light का, जो light मार रही, तो light यहाँ से, light यहाँ से, सिंगल सोर्स, कोहेरेंट सोर्स है, मतलब जिनका ओमेगा और एफ सेम है, सही है, मीडियम सेम है तो ओमेगा और एफ लैम्डा सब सेम है, कोहेरेंट सोर्स है। कोहेरेंट सोर्सेज की बातें हम कर चुके हैं, नहीं कर चुके तो इसे लिखिए Sigma coaching classes coherent sources, समझ में आ जाएगा, ठीक है जी। उसके बाद हम चलते हैं आगे। तो क्या हुआ, यहां से light गई, यहां से light गई तो यहां पर टकराई, अलग अलग वेव्स निकल रही होंगी, दुनिया भर की वेव्स, ऐसे waves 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 आपस में मिल रही होंगी, यहाँ पर मिली होगी, यहाँ पर कभी कभी इंटरफेरेंस, कभी कभी हमेशा, कभी कभी कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस में मिल रही है, कभी कभी डिस्ट्रक्टिव में मिल रही है। तो जहाँ जहाँ कंस्ट्रक्टिव होती जाएगी वहाँ वहाँ ब्राइट स्पॉट आता जाएगा, वहाँ वहाँ ब्राइट स्पॉट आता जाएगा। जहाँ जहाँ डिस्ट्रक्टिव होती वहाँ वहाँ डार्क स्पॉट आएगा, वहाँ वहाँ क्या आएगा, डार्क स्पॉट। ये क्या है आपका, ब्राइट स्पॉट, वहाँ वहाँ क्या आएगा, डार्क स्पॉट। कहाँ, जहाँ डिस्ट्रक्टिव, जहाँ कंस्ट्रक्टिव, वहाँ ब्राइट स्पॉट। तो सेंटर की बात करते हैं पहले। तो हमने बोला था, यंग्स ने बोला कि सेंटर में हमेशा सेंट्रल ब्राइट स्पॉट होगा। सेंट्रल ब्राइट स्पॉट मतलब अगर ऐसा, ऐसा इंतजाम करेंगे जैसा कि ये इसमें करा गया है, जैसा कि इंतजाम इसमें किया गया है, तो आपको हमेशा सेंट्रल ब्राइट स्पॉट ही मिलेगा, समझे। तो आपको क्या मिलेगा हमेशा, सेंट्रल ब्राइट स्पॉट। अब एक बात जान ले क्या हुआ होगा, यहाँ से light की wave निकली होगी ऐसे जुम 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 सेंटर की तरफ भागी होगी, यहाँ से भी निकली होगी जुम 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 सेंटर की तरफ भागी होगी। तो wave मान लो, अभी तो wave है नहीं, wave ऐसे wave wave जा रही होगी, wave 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 wave, ऐसे wave जाते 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 यहाँ पर वेव्स टकरा गई, ये सारी वेव्स टकरा गई, ऐसे वेव्स निकल रही वेव्स, तो वेव्स यहाँ पर टकरा गई। तो यहां पर क्या हुआ, मेरी बात सुनो, ये जो डिस्टेंस है एक स्लिट से दूसरे स्लिट का वो डी है, मान लो डी है, और ये जो स्क्रीन पड़ी है ये यहाँ से जहाँ स्लिट है उससे डी डिस्टेंस की दूरी पर कैपिटल डी। ये बात हमेशा ध्यान रखना, ये जो डिस्टेंस है स्क्रीन का और ये जो स्लिट का डिस्टेंस है, ये दोनों में बहुत ज्यादा फर्क होना चाहिए। स्क्रीन का डिस्टेंस स्लिट के डिस्टेंस से बहुत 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 ज्यादा बड़ा होना चाहिए। मतलब स्लिट के डिस्टेंस में अगर एक एम एम का फर्क है तो स्क्रीन का डिस्टेंस मान लो पांच दस मीटर दूर हो, तो एक एम एम और एक पांच मीटर बहुत बड़ा डिस्टेंस है। ऐसा ही लेना है, ऐसा नहीं स्लिट में एक एम एम है, स्क्रीन रख दिया आपने दस एम एम की दूरी पर, तो आपको पैटर्न नहीं मिलेगा। याद रखना मेरी बात, आपको पैटर्न नहीं मिलेगा। तो आपको स्लिट का और डिस्टेंस का स्क्रीन का बहुत ज्यादा डिफरेंस दिखाना पड़ेगा। तो डी बहुत बड़ा होना चाहिए छोटे डी के, ठीक है। अब ये दोनों, ये सेंटर में पॉइंट है, तो यहां से स्लिट की जो wave निकलेगी वो सेंटर की तरफ भागेगी, तो सेंटर की तरफ भागेगी तो जो एस वन ओ wave है, जो एस टू ओ wave है, इन्होंने डिस्टेंस इक्वल कवर किया। अरे एक ही जगह गई ना दोनों, सेंटर से, ये बिल्कुल सेंटर से बराबर की दूरी पे है दोनों पॉइंट, तो दोनों सेंटर में जाएगी तो डिस्टेंस भी तो इक्वल करेंगे। ये डी बाई टू, ये डी बाई टू, तो यहां से सेंटर पे जाना है ना, बिल्कुल सेंटर से डी बाई टू, सेंटर से डी बाई टू, तो जब सेंटर पे जाएंगे तो इनका डिस्टेंस इक्वल होगा, इन दोनों का डिस्टेंस क्या होगा, इक्वल होगा। इन दोनों का डिस्टेंस, दोनों वेव्स का डिस्टेंस इक्वल है। इसका मतलब दोनों वेव्स में कोई भी फेज डिफरेंस नहीं है। डिस्टेंस दोनों ने इक्वल कवर किया दोनों वेव्स ने, तो दोनों में फेज का डिफरेंस, दोनों में फेज का डिफरेंस जीरो, जो इसका फेज वही इसका phase, phase difference zero, distance equal cover कर रहे हैं तो फेज डिफरेंस जीरो, तो बोले तो डेल्टा एक्स कितना हो गया, जीरो। डेल्टा एक्स जीरो हो गया, बिना फेज के चल रहे हैं, कोई फेज का डिफरेंस नहीं है, तो एक बार में टकराएंगे मिल जाएंगे, दोनों वेव्स करती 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 मिल जाएंगी, मिल जाएंगे तो बड़ी wave बनेगी, बड़ी wave बनेगी तो ब्राइट स्पॉट मिलेगा। मतलब अगर, अगर आपको फेज डिफरेंस जीरो आया तो इंटरफेरेंस कैसी होगी, कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस होगी। कैसी होगी, कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस होगी। सर अगर फेज डिफरेंस जीरो ना आए तो क्या कंस्ट्रक्टिव नहीं होगी? तब भी कंस्ट्रक्टिव हो सकती है। देखो फेज डिफरेंस जीरो ना आए, आप बोलोगे सर जीरो पे कंस्ट्रक्टिव है, तो जीरो ना आए तो डिस्ट्रक्टिव, ऐसा नहीं है, जीरो ना आए तो भी कंस्ट्रक्टिव हो सकती है। कैसे, वो अलग अलग केसेस हैं, उसकी भी बात करेंगे, निकाल कर देखेंगे। अभी के लिए समझो, अभी फेज डिफरेंस जीरो आया सेंटर में, दोनों यार बराबर डिस्टेंस पे चलेगी, इकट्ठी मिल जाएंगी, सेंटर में है तो फेज डिफरेंस जीरो, तो कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस हो रही है। इसका मतलब है स्पॉट कैसा बनेगा, ब्राइट स्पॉट, जो कि उसने बोला भी सेंटर में ब्राइट स्पॉट बोला, बोला क्या दिख भी रहा था हमें, सेंटर में ब्राइट स्पॉट मिल रहा था, तो ब्राइट स्पॉट बन गया, सही है जी। उसके बाद, उसके बाद क्या करेंगे, अब अगला डार्क बनेगा, सेंटर से बाद डार्क बनेगा, फिर ब्राइट, फिर डार्क, फिर डार्क, इंटरफेरेंस के पैटर्न मिलेगा, फ्रिंजेस मिलेंगे आपको। अब बात यह है हम क्या कर रहे हैं, हम ये फ्रिंजेस निकालेंगे कितने कितने डिस्टेंस में मिलती है। हमारा काम है इन फ्रिंजेस का पता करना कि ये सारी फ्रिंजेस कहां कहां मिल रही हैं हमें, हमें किस किस डिस्टेंस पर पहला जैसे सेंटर में ब्राइट बना, तो इसके बाद अगला ब्राइट कहाँ मिलेगा, हमें वो निकालना है, समझ रहे हो। उसके बाद अगला डार्क कहाँ मिलेगा, डिस्टेंस पता करना है सेंटर से। उसके लिए न्यूमेरिकल जो मैं बोलूँ, अ, सारा पैटर्न है, उसके लिए हम क्या करेंगे समझ लो जरा, ठीक है जी। अब हम क्या करेंगे, अब हम वही निकाल लेंगे। अब देखते हो, हम मैं मानता हूँ, let us assume कर लो, अज्यूम करो कि मान लो सेंट्रल, अ, ब्राइट पे पहले के दो तरीके हैं, मॉडर्न में अलग है, प्रदीप में अलग है।
पहला ब्राइट।
मैं तुम्हें सिंपल बात बताता हूँ क्या करना है तुमने। हम मान लो कि पहला ब्राइट स्पॉट सेंटर पे बना था, तो मैं let us assume कर लेता हूँ, ऐसे अज्यूम कर रहा हूँ, अब मुझे पता है दूसरा ब्राइट स्पॉट यहाँ दिख रहा है, बट मैं मान रहा हूँ कि मान लो दूसरा स्पाइड, अ, ब्राइट स्पॉट पी डिस्टेंस यहाँ से पी पॉइंट पे बना। अब पी पॉइंट कहीं भी हो सकता है, मैंने इतनी दूर दिखाया जानबूझकर, पास पास डायग्राम अच्छी नहीं बनती। मैं मानता हूं कि दूसरा ब्राइट स्पॉट सेंटर से पी पॉइंट पर बना, पी पॉइंट पर मतलब सेंटर से वो वाई डिस्टेंस पर बना, सेंटर से वाई डिस्टेंस दूर। पहला ब्राइट तो सेंटर पे बनेगा ही बनेगा, दूसरा ब्राइट स्पॉट एज्यूम कर लो सेंटर से वाई डिस्टेंस की दूरी पर बनेगा। वाई की वैल्यू निकाल लेंगे, पता चल जाएगा, कितना आसान है। कैसे, दूसरा ब्राइट स्पॉट सेंटर से वाई डिस्टेंस की दूरी पर बना, सही है। अब हम क्या करेंगे, अब हम, अब मुझे एक बात बताओ, यहां से light यहां गई, यहां से light की wave यहां गई, तो क्या इन दोनों वेव्स ने इक्वल डिस्टेंस कवर किया ब्राइट स्पॉट बनाने के लिए? ब्राइट स्पॉट बना तो इंटरफेरेंस तो कंस्ट्रक्टिव रही होगी। मेरी बात समझो, अगर पी पॉइंट पर ब्राइट स्पॉट बन रहा है तो वहां पर इंटरफेरेंस कैसी होगी, कंस्ट्रक्टिव रही होगी यहां पर। तो अब क्या यहां से, यहां से, यहां से इन दोनों वेव्स ने यहां तक पहुंचने के लिए इक्वल डिस्टेंस कवर किया? नहीं किया। क्या फेज डिफरेंस इनका जीरो है? नहीं है, इनका फेज डिफरेंस जीरो नहीं है। तो क्या सर डिस्ट्रक्टिव होगा? नहीं, मैं तो बोल रहा हूं कंस्ट्रक्टिव होगा, क्योंकि यहां पर सेकंड ब्राइट स्पॉट मान रहा हूं मैं, तो फेज डिफरेंस जीरो ना भी हो तो भी कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस मिलती है, अभी बताकर भी हटाऊं। तो यहां पर मान लो फेज डिफरेंस कुछ होगा, यहां का जो फेज डिफरेंस होगा मान लो डेल्टा एक्स, वो कितना होगा, इसने ज्यादा डिस्टेंस कवर किया, इसने कम किया, तो S two P minus S one P, यही तो फेज का डिफरेंस होगा। इन दोनों के फेज में ये ज्यादा कवर कर रही है, कम, कितना डिफरेंस दोनों की wave में, इतने का डिफरेंस है, इतने का तो डिफरेंस हुआ नहीं हुआ, इतने का ही हुआ सर। तो फिर अब हम क्या करेंगे, अब मैं दो ट्रायंगल लेता हूं, देखो ध्यान से देखो मैं कर क्या रहा हूं। मैं दो ट्रायंगल लूंगा, एक लूंगा, दिखाता हूं मेरे को, मैं दो ट्रायंगल ले रहा हूं, उसमें पाइथागोरस लगाऊंगा, बात बन जाएगी। देखो मैं एक ट्रायंगल लेता हूं एस टू बी और पी, राइट एंगल ट्रायंगल है ये। मैंने कौन सा ट्रायंगल लिया, एस टू बी पी, ध्यान से देखो S two B P, Pythagoras लगा दो इसमें, इसमें एस टू पी का स्क्वायर, एस टू पी का square is equal to B P का स्क्वायर प्लस एस टू बी का स्क्वायर, एस टू पी का स्क्वायर एस टू बी का स्क्वायर प्लस एस पी का बी पी का स्क्वायर, सही है। अब एस टू पी की वैल्यू कितनी है, नहीं पता, नहीं पता, छोड़ दो। एस अब, अब क्या करो, एक और काम करो, S one triangle S one B P भी ले लो, एस वन, एस वन कहाँ गया, S one, S one A P ले लो, इसको ए दे दो नाम, S one A P, S one A P triangle ले लो, in triangle S one A P, S one A P ये भी राइट एंगल ट्राइंगल है, इसमें भी एस वन पी का square is equal to S one hypotenuse का बेस का, एस वन ए का स्क्वायर प्लस ए पी का स्क्वायर प्लस ए पी का स्क्वायर, सही है। इन दोनों को कर दो माइनस, इसको बोल दो इक्वेशन वन, इसको बोल दो equation two, subtract equation one from two, equation two from one, equation two from one, सही है, टू फ्रॉम वन करो, टू फ्रॉम वन कर दो, कर दो, तो एस टू पी का square minus S one P का square is equal to, is equal to क्या होगा, बी पी का square plus S two B का square minus S one A का स्क्वायर प्लस ए पी का स्क्वायर। ये वैल्यू आई, इनकी वैल्यूज रख दो, इनकी क्या रख दो, वैल्यूज रख दो। बीपी की वैल्यू बताओ मुझे क्या है, बीपी की वैल्यू, बीपी, बीपी कहाँ दिख रहा है तुम्हें, तुम्हें दिख रहा है बीपी ये रहा, यहां से लेकर यहां तक कितना है, देखो यहां से लेकर यहां तक की वैल्यू वाई है, तो BP O B plus B O P बनेगा, देखो ये रहा ना बीपी, पर ओ से लेकर पी तक की वैल्यू तो वाई है, और ओ से लेकर बी तक की वैल्यू कितनी है, ये डी है तो ये डी बाई टू होगी, ये होगी डी बाई टू और ये है वाई, तो कितना हो जाएगा बीपी, ये हो जाएगा y plus D by two का whole square plus S two B, S two B देखो एस टू बी का स्क्वायर है D square minus S one A का स्क्वायर, एस वन ए का स्क्वायर ये भी है डी, ये भी है डी का square plus A, A P, A P कितना है, देखो ये पूरा है वाई और इतना है डी बाई टू, ये डी बाई टू नहीं है, ये डी है तो हाफ में D by two, D by two, ये पूरा वाई है, ये डी बाई टू है, तो ये कितना हुआ, ये कितना हुआ y minus D by two का होल स्क्वायर। सही है बच्चों, कोई दिक्कत? अब मैं इसको रब करने वाला हूँ, इतनी देर से इसको इसलिए बना के रखा है, अब हम इसको रब कर देंगे। नहीं समझ में आ रही किसी को जल्दी जल्दी से तो देख लो, S two B B P, S two B कहाँ था, नहीं है तो हम दोबारा चलेंगे बच्चों, स्वाहा चले पक्का, ठीक है। अब मैं इसको कर दूंगा, क्या कर दूंगा, रब कर देंगे, रब।
ठीक है। अब हम इसको कर देंगे रब, लो सर रब कर दिया, क्या कर दिया हमने, रब कर दिया। अब हम यहां पर बनाएंगे ये सारा तामझाम इधर बनाएंगे, ध्यान से देखो क्या हो रहा है, सारा तामझाम इधर बनाएंगे, ये सारी की सारी वैल्यूज। अच्छा एक और काम कर दो, इसको A square minus B square को A plus B A minus B कर दो, A square minus B square को क्या करो, A plus B A minus B, तो इसको लिखो A plus B, A plus B, A minus B, कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं sir. Equal to, equal to ये आ गया, इसको सॉल्व कर दो, y plus y square d square upon four plus two y d by two plus d square minus minus, उसको खोल दो, उसको खोल दिया, खोल दिया, खोल दिया, क्या कर दिया, खोल दिया, उसको खोल दिया तो माइनस डी स्क्वायर हो जाएगा, प्लस उसका भी स्क्वायर है, प्लस की माइनस माइनस उसको भी खोल दो, सही है, माइनस था ना, प्लस है, चलो ऐसा करो इसको ब्रैकेट में ही रहने दो भी, माइनस डी स्क्वायर, नहीं ये तो बाहर जाना, हाँ माइनस रहने दो ना, प्लस रहने दो, इसको माइनस रहने दो, इसको ब्रैकेट में रखो, D square plus y square plus D square बटे चार माइनस टू वाई डी बटे टू ए बी सी बटे दो, ये बना। अब इसको खोल देंगे, इसको खोल देंगे, इसको खोल देंगे, तो इस ब्रैकेट को खोल, ध्यान से देखो क्या कर रहा हूँ, इस ब्रैकेट को खोल दो, इस ब्रैकेट को खोलोगे तो ये माइनस, ये भी माइनस, ये भी माइनस और ये प्लस। क्लियर है क्या किया? अब देख दो, काट दो, किसको काट दे, काट दो, वाई स्क्वायर को वाई स्क्वायर के साथ काट दो, डी स्क्वायर को डी स्क्वायर के साथ काट दो, डी स्क्वायर फोर को डी स्क्वायर फोर के साथ काट दो, टू को टू के साथ काट दो, इस टू को भी इस टू के साथ काट दो, तो आंसर आया, क्या आया, two Y D, two Y D, सही है। एक और चीज, इसको देखो क्या था, एस टू पी और एस वन पी को हमने डेल्टा एक्स बोला था, यही तो था फेज डिफरेंस, यही तो था बच्चों फेज डिफरेंस, सही है ना। एक wave ऐसे जा रही, दोनों का डिफरेंस, ये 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 ज्यादा लंबी जा रही है, कम जा रही है, दोनों का डिफरेंस है तो फेज डिफरेंस है। डेल्टा एक्स की जगह ऐसे बोल देते हैं, डेल्टा एक्स नहीं लिखते, एक्स लिख देते हैं, सही है, सही है। तो एस वन, तो एक्स की वैल्यू कितनी है, टू वाई डी बटे इसको इधर ले आओ, S two P plus S one P. यहां तक किसी को कोई भी शंका हो, है सर, है, बहुत शंका है सर, स्लो करके देखो फिर समझ में आ जाएगा। अब तो रब कर दिया मैंने, एक बार देखो, दोबारा देखोगे समझ में आएंगी चीजें, नहीं आएंगी तो कोई बात नहीं, दोबारा फिर देख लेना, आ जाएंगी समझ में, ध्यान से देखो। टू वाई डी बटे S two P plus S one P, सही है, यहां तक कोई दिक्कत? अब एक बात समझो, एक बात समझो, ये थी स्लिट्स, ये थी स्लिट्स, यहां से एक light ये इधर गई थी, यहां से गई थी, ये, ये था सेंटर, ये था सेंटर। हमने ये बात बोली थी दोनों स्लिट्स बहुत पास पास हैं, दोनों का डी बहुत छोटा है, बहुत छोटा है, बहुत छोटा है, इसका मतलब इनके हाफ का डिस्टेंस, यानी कि सेंटर से दोनों स्लिट्स का डिफरेंस, सेंटर से दोनों स्लिट्स का डिफरेंस, दोनों स्लिट्स का डिस्टेंस बहुत कम रहा होगा। अरे यार डी ही छोटा है दोनों के बीच का डिफरेंस, तो सेंटर से इसका, सेंटर से इसका तो और छोटा होगा, और छोटा होगा तो इसका मतलब, इसका मतलब बहुत छोटा होगा, बहुत छोटा होगा तो इसका मतलब ये तो जीरो के इक्वल होगा, नहीं होगा, जीरो के इक्वल नहीं होगा, नहीं होगा, जीरो के इक्वल नहीं होगा बच्चों, ठीक है। चलो ऐसा नहीं समझ लो, ऐसा समझ लो, ऐसा समझ लो, सेंटर से दोनों का डिस्टेंस बहुत छोटा होगा। अब ऐसा देखने में ऐसा नहीं लग रहा कि ये वाली wave सेंटर से ही जा रही है, अरे यार ये सेंटर, यहां से इसके पास से wave जा रही है, यहां से wave, ये सेंटर से wave निकली, सेंटर से wave निकली उधर गई, अब इसके बिल्कुल पास से निकली तो मुझे तो दूर से ऐसा लगेगा सेंटर से ही निकल रही है। इसका मतलब जो उनका डिस्टेंस हुआ बीच वाला, ये भी डी के इक्वल हुआ, ये भी डी के इक्वल हुआ, क्योंकि एस टू पी और एस वन पी भी approximately, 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 approximately equal to D हो जाएंगे। क्यों हो जाएंगे? क्योंकि यहां से यहां तक का डिस्टेंस था डी कैपिटल वाला, अब सेंटर से यहां तक का डिस्टेंस डी था, अब ये सेंटर के पास से ही तो दोनों रेज निकल रही हैं ऐसे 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 ऐसे, तो ये ऐसा लग रहा है सेंटर से ही निकल रही हैं, सेंटर से ही निकल रही है, और ये बहुत पास बना, बहुत पास पहला ब्राइट स्पॉट, बहुत पास, ऐसे दूर थोड़ी जाएगा, बहुत दूर, बहुत पास बन रहा है, थीटा बहुत छोटा है, सेंटर ऐसा थोड़ी दूसरा यहां बन रहा है, पहला ब्राइट बना दूसरा यहाँ नहीं, पहला ब्राइट बना दूसरा भी यहाँ बनेगा, तो थीटा बहुत कम, थीटा बहुत कम, तो ये बिल्कुल सीधी ही लाइन लगेगी, सीधी ही लगेगी, तो ये तो डी ही लगेगा। तो मैं बोल दूं एस टू पी और एस वन पी भी डी के इक्वल है, तो इसको लिख दो डी, इसको लिख दो डी, इन दोनों को कर दो डी प्लस डी, दोनों को कर दो डी प्लस डी, दोनों को डी प्लस डी कर दिया, तो क्या आंसर आया? तो आंसर आएगा टू वाई डी बटे टू डी, टू टू से काट दो तो फेज डिफरेंस कितना आया, वाई डी बटे डी। ये क्या आया? फेज डिफरेंस। ये क्या आया है तुम्हारा? Phase difference. अब हमें पता करना है दूसरा ब्राइट स्पॉट कहाँ आएगा। दूसरा ब्राइट स्पॉट यहां रहा जहां फेज डिफरेंस ये है, जहां फेज डिफरेंस है वहां ये आ रहा है, तो इसका मतलब कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस हो रही होगी, कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस हो रही होगी। अब कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस में तुम्हें याद करो, कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस के केस थे, कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस के केस थे। कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस हमने जब कंस्ट्रक्टिव और डिस्ट्रक्टिव पढ़ी थी तो ये बताया था कि कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस कब कब होगी। कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस जब जब होगी, जब जब फेज डिफरेंस एन लैम्डा होगा भाई और बहनों, जब जब फेज डिफरेंस एन लैम्डा होगा तब तब कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस होगी। अब ये फेज डिफरेंस ये रहा, अब यहां पर ब्राइट स्पॉट बनना था, हमने माना था, तो इसका मतलब ये एन लैम्डा के इक्वल रहा होगा, ये रहा होगा एन लैम्डा के इक्वल, सही है, रहा होगा कि नहीं रहा होगा। तो यहां से वाई निकाल दो, वाई की वैल्यू कितनी है, N lambda by D by D, यानी कि पहला, पहला ब्राइट स्पॉट, पहला ब्राइट स्पॉट मतलब सेंट्रल ब्राइट के बाद पहला ब्राइट स्पॉट बनेगा सेंटर से इतने डिस्टेंस पर, पहला ब्राइट स्पॉट बनेगा सेंटर से इतने डिस्टेंस पर। एन की वैल्यू रखते जाओ, अगले अगले ब्राइट स्पॉट आते जाएंगे। क्लियर हो रहा है या नहीं हो रहा? पक्का नहीं हो रहा, नहीं हो रहा सर, नहीं हो रहा। अरे एन की वैल्यू रखोगे, एन की वैल्यू रख दो जीरो, एन की वैल्यू रख दो जीरो, तो जीरो, तो वाई कितना आया जीरो, जीरो ही हो गया, जीरो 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 जीरो। तो पहला ब्राइट स्पॉट कहाँ बना, वाई जीरो, यार सेंटर पे बना, वाई जीरो मतलब सेंटर से सेंटर का डिस्टेंस जीरो, यही तो बोलते हैं पहला डार्क ब्राइट स्पॉट कहाँ बना, सेंटर पे बनता है, सेंटर ब्राइट स्पॉट। तो ये क्या बना, सेंटर पे बना, एन की वैल्यू रख दो वन, एन की वैल्यू रखो वन, तो लैम्डा डी बाई डी, तो ब्राइट स्पॉट कहाँ बनेगा दूसरा, डी लैम्डा बाई डी पे, एन को रख दो दो, तो तीसरा कहाँ बनेगा, two D lambda by D पे, एन को रख दो तीन, तो कहाँ बनेगा, three D lambda by D पे, एंड सो ऑन चलता जाएगा। यानी कि ब्राइट स्पॉट कहाँ बन रहे हैं, N lambda D by D पे, N lambda D by D पे, और डी छोटा स्लिट्स के बीच का डिफरेंस है, बड़ा डी स्क्रीन तक का डिस्टेंस है, जहां से स्लिट्स हैं वहां से लेकर स्क्रीन तक का डिस्टेंस। ऐसे ही डार्क स्पॉट की बात कर लेते हैं, डार्क स्पॉट में भी ऐसा ही होगा, सिमिलरली बिल्कुल डिट्टो, ऐसे का ऐसा। नोट कर लिया, कर लिया, नहीं भी किया तो स्क्रीनशॉट लेके वापस जाके कर लो, कोई दिक्कत नहीं है। डार्क स्पॉट में सेम यही कंसेप्ट करेंगे, फिर वही कंसेप्ट निकालेंगे, फिर वही बातें करेंगे, करने की जरूरत नहीं। ऐसे ही डार्क स्पॉट का देख लो, डार्क स्पॉट का केस याद होगा, डार्क स्पॉट तब बनेगा जब होगी डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस। जब क्या होगी, डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस होगी, ये तो हमने पढ़ चुके हैं, पढ़ चुके हैं तो डिस्ट्रक्टिव में डार्क स्पॉट बनेगा। इसकी केस पता हमें two N plus one lambda by two, जब फेज डिफरेंस ये होता था तभी तो डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस बनती थी। इसको एन लैम्डा के इक्वल रख लो, तो रख लो तो एन की वैल्यू रखते रहो। तो कहाँ कहाँ डार्क स्पॉट बनेगा, कहाँ कहाँ डार्क स्पॉट बनेगा, इसको वही एन लैम्डा के इक्वल रख देना ना, sorry D lambda by D Y by D के इक्वल रखोगे तो वैल्यूज आएगी। तो two N plus one D lambda by D, इनको दो रखोगे तो कितना आ जाएगा, five D lambda by D. तो देख पाओगे, इधर वाला रब कर दिया, कोई बात नहीं। तो पहला डार्क यहाँ आएगा, दूसरा डार्क, तीसरा डार्क, ऐसे पहला ब्राइट दूसरा ब्राइट। अरे सेंट्रल को पहला ब्राइट मत समझो, central bright is not the first bright, central bright तो सेंट्रल ब्राइट, उसके बाद वाला पहला ब्राइट देखना है। सेंट्रल ब्राइट को फर्स्ट ब्राइट जीरो रख के मानोगे, समझ रहे हो, ये पहला डार्क है क्योंकि सेंटर में तो डार्क आता नहीं। तो इस हिसाब से आपके पास फॉर्मूले आए और आप लोग इसकी वैल्यूज निकाल सकते हो ताकि आपको समझ में आ जाएगा ये होता क्या है और न्यूमेरिकल कर पाएंगे। ठीक है, तो बस लेक्चर हो गया लंबा, हम मिलते हैं अगले टॉपिक में, तब तक पढ़ते रहिए, एंजॉय करिए, ऑल the very best बच्चों, बाय बाय।